दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आमारे चैनल में इस वीडियो के अंदर अब यालो लूसेंट समान ने ग्यान इस से रिलेटेट जो है इंपोर्टन्ट 40 प्लस कुश्चन इस वीडियो में देखने वाले हैं जो कि आपके आने वाले एक्षान से रेल बे गु में जो घंटी यानि जो बेल आइकन का निसान है इसे जरूर से अंकरते हैं ठीक है और यह टोटल जो 40 कुश्चन है आप इनमें से कितने कुश्चन जो है सही कर पाते हैं अपना स्कूर जो है कमेंड बक्स में जरूर बाता है तो चले शुरू करते हैं देखे यहां पर हमा जो है सदनों की दोनों बैठक की मतलब संबिधान में दोनों सदनों की सन्युकत बैठक का प्राउधान है ठीक है आंसर हो जाएगा अप सनी इसके अलावा जादी हम बात करें अनुषिद 110 की तो देखे इसमें धन बिद्य को परिभासित किया गया है ठीक है अनुषिद 163 163 की बात करें तो इसमें जो है राज्येपाल को सहायता देने के लिए जो है मंत्री परिशत का प्रावधान है ठीक है राज्येपाल को सहायता देने के लिए बिश्वा में ट्रेड और्गिनाइजेशन का प्राथम मंत्री बर्गिय सम्मेलन कहां हुआ था तो देखें बिश्वा ट्रेड और्गिनाइजेशन इसको जो है हिंदी में क्या बोला जाता है बिश्वव बेपार संगठन ठीक है बिश्वव बेपार संगठन का प्रोथम मंत्री बर्गिय सम्मिलन कहां हुआ था तो देखे यह हुआ था सिंगापूर में ठीक है कहां पर हुआ था सिंगापूर में हुआ था बात करें बिश्वव ट्रेड और्गनाईजेशन यानि युलोटीयो की अस्थापना कभ हुई थी तो देखे इसके अस्थापना जनवरी 1995 में जो हैं इसकी अस्थापना हुई थी मुख्याला की बात करें तो स्वीटर लेंड जनेवा में जो इसका पदाओधी कितने वर्स का होता है अंतराष्टिय न्यालय के न्याइधिसों की पदाओधी कितने वर्स का होता है तो ये 9 वर्स का होता है ठीक है आंसर हो चाहेगा D ठीक है बात करें बरतमान में अंतराष्टिय न्यालय में जो भारतिय न्याइधिस कौन है तो अभी बरतमा सोका होता है तो डलविर सींग जो भंडारी हैं ये कब निर्वाचित हुए 121 एक जाना होता याद की दनाएधितरी नमबर 9 जाना होता है राश्पती का जो रिक्त अस्थान होता है कितने समय में जो है भर लिया जाना होता है छे महीने में ठीक है छे महीने के अंदर जो है भर लिया जाना होता है आंसर हो जाएगा D बात करें राश्पती की तो भारत के पहले राश्पती डाक्टर राजंदर परसाथ थे ठीक है राश्पती पत का प्रावधान कौन से अनुशेद में है अनुशेद बावन में है राश्पती बनने के लिए नियूंता मायू पुछा जाए कितना होनी चाहिए तो 35 वर्स होनी चाहिए और अभी बरतमान में राश्पती के बेतन कितना है 5 लाख है ठीक है और राश्पती जो होते हैं अपना एस्थीपा किसे देते हैं उपर राश्पती को जो ही अपना एस्थीपा देते हैं तो आपको याद रखना है और इनका कारेकल पांच वर्सों का होता है बेतन पांच लाग है याद रखना है कुश्चन नमबर पांच है प्रेथवी के वाई मंडल का सरवाधी घनात्व किस पर होता है छोब मंडल पर होता है ठीक है बात करें छोब मंडल की तो देखें छोब मंडल को जो है अंगरेजी में ट्रोपो एस्पियर बोला जाता है और यह प्रिथवी के वाई मंडल का सबसे नीचला हिसा है ठीक है इस परत में आदर था जलकण धूलकण वायू वायू धूंद तथा सभी मौसम घटनाई जो होती है इसी मंडल में होती है छो मंडल में ठीक है और प्रिथवी के आथा आपको याद रखना है आंसर हो जायागा दी कुश्चन नम्बर साथ है पवन की गति को मापने वाला उपकराण है कूश्चन ठाप मा पूश से आपको याद रखना है दोरो से आपको याद रखना है गहना है ठीक है, हाइड्रो मीटर के द्वारा, ड्रो से याद रखेंगे, द्रो का आपक्षी घना तो मापा जाता है, और हाइड्रो मीटर, इन दोनों में काफी बच्चे जो है, कन्फ्यूज होते हैं, तो देखे, ड्रो और ग्रो, दो दिया गया है इसमें, आपको कन्फ्यूज नह होना है, ड्रो से द्रो की आपक्षी घना तो याद रखना है, और ग्रो, हाइड्रो मीटर की बात करें, तो इसके द्वारा, वाई मंडल की याद रखना है, ड्रो से सिर्फ आप याद रखेंगे, द्रो की आपक्षी घना तो मापा जाता है, तो इसमें कन्फ्यूजन आप को नहीं होगा ठीक है याद रखना है question number 8 है भारत के किस राज़े में बिश्व का सबसे बड़ा थोरियम का भंडार मौझूद है तो बिश्व का सबसे बड़ा थोरियम का भंडार किस राज़े में मौझूद है तो ये है कीरल में ठीक है आंसर हो जाएगा ये इसके अलावा कीरल को जो है ये मसालो के बगीचा के नाम से भी जाना जाता है मसालो के मसालो के बगीचा के नाम से भी इसे जाना जाता है याद रखना है आपको question number 9 है Greenland किस देश का अभी नंग है? Greenland जो है किस देश का अभी नंग है? Denmark का है ठीक है? ग्रिन लेंड डेनमार का जो है अभी नंग है कुश्चन नम्बर दौस है टेलर घाटी किस देश में अवस्तित है टेलर घाटी किस देश में अवस्तित है आस्ट्रेलिया में ठीक है टेलर घाटी आस्ट्रेलिया में अवस्तित है कुश्चन नमबर 11 है भारत में पहला क्रेसी बिग्यान के अंदर कहां अस्थापित हुआ था पूद्दू चेरी में कहां पर पूद्दू चेरी में अस्थापित हुआ था आंसर हो जाएगा B कुश्चन नमबर 12 है भारत में 14 बैंकों का राष्टी करान किस पंच वर्षी यूचना के दोरान हुआ था तो यह चौथी जो पंच वर्षी यूचना थी इसी के कारेकाल के दोरान जो हुआ था तो आंसर हो जाएगा यह और अभी बरतमान में हम यदि बात करें कि अभी कित टोटल कितने है टूएल ठीक है टूएल राष्टी करिद बैंक है कुश्चन नमबर 13 है सरवाधिक है अमलिया बरसक किस देश में होती है तो यह होती है नारवे में ठीक है अंसर हो जाएगा सी कुश्चन नमबर 14 है किसे बीधी के लिए सरवच नियाले से प्रामर्स मागन का अधिकार है किसके पास है तो यह है राष्पती के पास ठीक है राष्पती जो होता है यह भारत का प्रथम नागरिक होता है याद रखना है आपको भारत का प्रथम नागरिक राष्पती होता है और किसी भी बीधी के लिए सरवच नियाले से प्रामर्स मागने का अधिक जो है इराश्पति को ही है तो आंसर हो जाएगा उप्सने कुश्चन नमबर 15 है बीश्व के सबसे उचाई परेस्तित बेदसलक किस देश में स्थीत है तो यह भारत में स्थीत है ठीक है आंसर हो जाएगा ठीक है कहा परेस्तित है भारत में कुश्चन नमबर 16 है इंद्रा गादे सेंटर उट्मिक रिसर्श के सेंटर किस राज्श में स्थीत है इंद्रा गादे सेंटर फ़िस्ट है तो यह आंसर हो जाएग भी question number 17 है कारेपालिका का प्रमुक कौन होता है तो कारेपालिका का जो प्रमुक होता है वो होते हैं राश्पती याद रखना है राश्पती कारेपालिका का प्रमुक होते है question number 18 है राश्पती लोगसभा को भांग करते है राश्पती जो होते हैं लाल चंदन भारत में सबसे अधि कहां पाया जाता है देखिए very important question है अभी हाले में एक फिल्म आई है पुस्पा ठीक है पुस्पा अभी हाले में फिल्म आई है साउथ की फिल्म है टॉलीवूड तो देखिए उस पुस्पा जो फिल्म है उसमें लाल चंदन के इर्द गिर् दिखाया गया है लाल चंदन के उपर इन फिल्म बनाई गई है तो यह काफी ज़्यादा important question है आप सभी के लिए तो लाल चंदन जो है सबसे अधि कहां पाया जाता है तो लाल चंदन को लाल सोना के भी नाम से जाना जाता है और सबसे अधिक जो आंधर परदेश में ठीक ह और यह पहाडिया जो है तमिलाडो के सीमा से लगने वाले आंधर परदेश के चार जीलो से मतलब है निलोर कुर्णूर और कुर्णूर चितूर और कडपा ठीक है कडपा यह चार जीले जो है यह मतलब यहां पर जो है सियसा चलम की जो पहाडिया है यहां पर यह चार जील यहां पर जो है यह लाल चंदन का जो ब्रिक्ष यह पाए जाता है ठीक है इसके अलावा जो पूरी दुनिया में कहीं भी ऐसा जो है लाल चंदन के पेंड़ नहीं होते हैं तो यह बाते आपको याद रखनी है यह काफी ज़्यादा इंपोर्टेंट है और जो पुस्पा फिल्म बनाई गई है इसके निर्देशक यानि डारेक्टर का नाम पुछा जाए तो आपको यह भी बाते याद रखनी है इनके डारेक्टर कौन है तो पुस्पा फिल्म के जो डारेक्टर है वह है सुकुमार ठीक है सुकुमार जो है य होती किम्ति जो है यह मतलब यह लाल चंदन का पेंड होता है अगला कुछ्छन देखते हैं काटास किस देश के बिदेशी हवाई सेवा का नाम है तो यह आश्ट्रेलिया देश की बिदेशी हवाई सेवा का नाम है कटास, याद रखना है, question number 21 है, बाध धरम कहां बट गया, sorry, बाध धरम का बट गया, तो देखी, ये बट गया था, चतूर्थ बाध संगीती में, ठीक है, चौथी जो बाध संगीती हुई थी, उसी में जो है, बाध धरम बट गया, Question number 22 है भारतिय जागरिती के जनक किसे कहा जाता है तो ये राजारा मोहन राय को कहा जाता है ठीक है, answer वो जाएगा D23 है Britain के Margaret Thatcher को किस नाम से जाना जाता है तो ये जाना जाता है Law Mahila के नाम से ठीक है, answer वो जाएगा D Question number 24 है भारत के किस राजे में लाल मिर्चे सबसे अधिक पैदा होती है तो लाल मिर्चे जो है, ये सबसे अधिक आंधर परदेश में पैदा होती है Correct answer, ये हो जाएगा 25 है भारतिय प्रसासनिक सेवा किस के सासन काल में परारंब होई थी तो प्रसासनिक सेवा जो है ये लॉर्ड करनवालिस के सासन काल में प्रारंब हुई थी अंसर हो जाएगा D बहुत संग में सम्मिलित होने के लिए नियूंता मायू सिमा कितनी थी तो देखे उस टाइम की बात करें बहुद संग में सम्मिलित होने के लिए नियूंता मायू जो थी तो कितने थी 15 बर्स ठीक है याद रखना है उस टाइम पे थी आंसर हो जाएगा ये उस टाइम बहुद धरम में जो है सम्मिलित होने के लिए नियूंता मायू कितने थी 15 बर्स ठीक है बिशो का सबसे बड़ा दूइब कौन सा है बिशो का सबसे बड़ा दूइब कौन सा है ग्रीन लेंड है ठीक है ग्रीन लेंड जो है बिशो का सबसे बड़ा दूइब है जो कि आर्कटिक और अटलांटिक महासागर के बीच में इस्तित है ठीक है रभिया दुराने किस मुग सासक की पत नहीं थी तो और अंजेव की पत नहीं थी ठीक है सी आंसर हो जाएगा 29 है किस गुप्त कालेंज सासक को कभी राज कहा गया तो कभी राज जो कहा गया समुद्र गुप्त को कहा गया ठीक है समुद्र गुप्त को इसके अलावा जो है समंद्र गुप्त को इसके अलावा जो है भारत का नेपोलियन भी बोला जाता है क्या बोला जाता है भारत का नेपोलियन किसे बोला जाता है समंद्र गुप्त को ठीक है आंसर वोचायेगा बी सोरी सी गिर्नार परवत पर एस्तित सुदर्शन जील का पुनरुद्वार किस ने किया तो देखे ये किया था असकंद गुप्त ने ठीक है किसने किया असकंद गुप्त ने ही अंसर हो जाएगा निमनलेखित में से कौन सा नाटक कालिदास ने नहीं लिखा था तो इन में से कौन सा नाटक जो है कालिदास ने नहीं लिखा था तो पहला है माल भी कांगनी मित्र तो ये कालिदास के द्वारा लिखा गया अभी ग्यान सो कुंतलम ये भी जो है कालिदास के द्वारा लिखा गया है और बिक्रमो वर्सियम ठीक है ये भी जो है काली दास के द्वारा लिखा गया है और चान की हरन की बात करें तो ये महाकाब्य जो है काली दास के द्वारा नहीं लिखा गया है किसके द्वारा सिरलंका के महाकब्य कुमार दास ठीक है कुमार दास के द्वारा जो है ये महाकाब्य जो है लिखा गया ह याद रखना है आपको गूपत राजवनस किसलिए प्रसीत था कला अश्था पत्य के लिए प्रसीत था सीवा जी की मंत्री परिशद में परधान मंत्री को क्या कहा जाता था पेशुआ ठीक है परधान मंत्री को क्या कहा जाता था पेशुआ याद रखना है हिंदी कभीता के रीतिकाल का प्रथम कभी किसे माना जाता है हिंदी कभी ताके रेतिकाल का प्रथम कभी किसे माना जाता है तो यह माना जाता है केसा उदास को ठीक है केसा उदास को माना जाता है अंसर हो जाएगा D 35 है बांदिपूर राष्टिय उत्यान किस राज्य में स्तीत है बांदेपुर राष्टी उद्यान किस राज्य में है करनाटक में कहां पर है करनाटक में है आंसर हो जाएगा C कुश्चन नमबर 36 है सेंडविच दूइप का पुराना नाम था सेंडविच दूइप का पुराना नाम क्या था हवाई दूइप ठीक है हवाई दूइप जो था मतलब सेंडविच दूइप का पुराना नाम हवाई दूइप था अंसर हो जाएगा बी कुश्चन नमबर हमारे जीवन से प्रकास चला गया है किसने कहा था तो देखे महात्मा गांधी जी की मिर्तु हुई थी तो उसमें नेहरु जी ने जो है यह बात बोली थी गांधी जी की मिर्टू पर ठीक है गांधी जी की गांधी जी की मतलब मिर्टू हुई थी उसी टाइम पर जो है नेहरू जी ने क्या बोला था कि हमारे जीवन से जो है प्रकास चला गया तो आंसर हो जाएगा अप्शनी कुश्चन नमबर 38 है दस अवातार दस अवातार मंदिर किस नदी के टट परिस्तित है दस अवातार मंदिर किस नदी के टट परिस्तित है बेतवा नदी के टट परिस्तित है डी आंसर हो जाएगा नियूटन के सिधानतों की पूर्वा कलपना किस बैग्यानिक ने की नियूटन के सिधानतों की पूर्वकल्पना किस वैग्यानिक ने की तो ये ब्रहमगूप्त ठीक है ब्रहमगूप्त ने की थी आंसर वो चाहेगा भी कुश्चन नमबर 40 है निमनलेखित मैंसे किस प्रकिरिया में आकसीजन को हवा में छोड़ा जाता है किस प्रकिरिया में आकसीजन को हवा में छोड़ा जाता है तो ये प्रकास संसलेशन की प्रकिरिया में जो हवा में छोड़ा जाता है किस परक्रिया में अक्सिजन को हवा में छोड़ा जाता है प्रकास संसिलेशन की परक्रिया में ठीक है प्रकास संसलेशन होता है तो कर्बन डाय अक्साइड जो है पेड़ होते हैं वो ग्रहन करते हैं और आक्सीजन जो है छोड़ते हैं तो याद रखना है आपको आक्सीजन पसे मंगल के सिमय कितने दोसों के साथ लगती है बहरी इंपोर्टन कुस्चन दोस्तो यदो अभी तक आप वीडियो को लाइक नहीं किए पस्षिम मंगाल के सिमाय कितने देशों के साथ लगती है तो आप सभी को पता ही होगा तीन देशों के साथ लगती है नेपाल भूटान भूटान और बंगलादेश ठीक है बंगला बंगलादेश ठीक है इन तीन देशों के साथ है नेपाल भूटान और बंगलादेश ठीक है पशिम मगल के सिमाय लगती है सी यह आंसर हो जाएगा भारत की स्वतंता के समय गौर्णा जनरल कौन था भारत की स्वतंता के समय जिस टाइम पे स्वतंत हुआ था उस समय जो है गौर्णा जनरल कौन था तो उस समय जो है गौर्णा जनरल लौर्ड माउंट बेटन था ठीक है याद रखना है लौर्ड माउंट बेटन रंग भूमी किसकी रचना है मुंसी प्रेम चंद्र की रचना है मनुस्य के सुंगने की छमता को नियंतरित करता है तो सुभुने की छमता जो होती है उसको कौन नियंत्रित करता है ध्रानेंद्रीय पाली जो होता है ये मनुश्यक के सुभुने की छमता को जो है नियंत्रित करता है C आंसर हो जाएगा 45 है और ये लाश्ट कुश्चन है इस वीडियो का निमने लेखित में से कौन सा भारत में जन संख्या के अनुसार सबसे लोग प्रिया सोहर या सोहरी समू है तो आपको बताना है इन में से कौन जो है भारत में जन संख्या के अनुसार सबसे लोक्त्रिय, सोहर या फिर सोहरी समू है तो देखे इसका आंसर बता देते हैं आपको मुंबई है ठीक है मुंबई है याद रखना है भारत में जनसंख्या के अनुसार सबसे लोग प्रिया सहरी या फिर सहरी समू है तो C आंसर हो जाएगा तो दोस्तों ये था टोटल 45 कुश्चन ठीक है टोटल 45 कुश्चन में से आप कितने कुश्चन जो है सही कर पाएं अपना स्कूर जो है कमेंट में जरूर बाता है और यदि आपको वीडियो पसंद आया होगा तो प्लेज वीडियो को लाइक जरू कर करते हैं और अपने दोस्तों में भी सियर कर दें और चैनल पनाया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन यानि घंटी का जो निसान है उससे जरूर से रखें ठीक है मिलते हैं अगले वीडियो में नमस्कार चैहिंद चैभारत